नमस्कार साथियों, मैं हूं कृष्ण सैनी। आज हम महेंद्रगढ़ विधानसभा के गांव रिवासा में मौजूद हैं और हमारे साथ जो बेटी आपको दिखाई दे रही है, प्रियंका बेटी, जो लेफ्टिनेंट लगी है और आज जो है इस इन बेटी का भव्य स्वागत किया जा रहा है और गांव में पूरा डीजे वीजे के साथ, पूरा ढोल नगाड़ों के साथ भव्य स्वागत किया जा रहा है। तो बेटी से जानते हैं किस तरह से जो है इस अचीवमेंट को प्राप्त किया और इतने बड़े लेवल तक कैसे पहुंची। बेटे, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत करते हैं।
Thank you sir.
आप बताइए जैसे कि कैसे आपने मतलब ये फील्ड चुना, क्योंकि हमने देखा है कि भी आपने प्लस टू करने के बाद आप इस फील्ड को जैसे जाने लगे थे, तो शुरुआत कहाँ से हुई आप?
सर शुरुआत तो मेरी, मैं टेंथ क्लास से मतलब काफ़ी इंटेलिजेंट थी, तो मेरा मानना था कि मैं मतलब भी कुछ ऐसा नाम करूं जिससे मेरे गांव का नाम भी रोशन हो मेरे साथ साथ। तो मैंने, मेरा रुचि थी जो बायोलॉजी फील्ड के अंदर थी, तो फिर मैंने प्लस वन में मेडिकल फील्ड लिया। उसके बाद मैंने सोचा कि मैं कुछ नीट वगैरह की प्रिपरेशन करूं, उसके लिए मैंने सीकर कोचिंग ज्वाइन की थी। बट कोरोना टाइम में वहाँ पे मेरी ऑनलाइन क्लासेस चलती थी, तो मतलब इतना अच्छे से फोकस नहीं हो पाया। अनफॉर्चुनेटली मेरा नीट क्वालिफाई नहीं हुआ। तभी मैंने हार नहीं मानी। फिर मैंने आईसीआर का एग्ज़ाम दिया, जो कि ऑल इंडिया एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के लिए इंट्रेंस टेस्ट होता है। उसमें मेरा लास्ट ईयर सिलेक्शन हो गया। तो मैं अब Chandrashekhar Azad university of agriculture and technology से बीएससी एग्रीकल्चर की डिग्री हासिल कर रही थी। उसके साथ साथ मैंने सोचा कि मैं कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की भी तैयारी करूं। तो मैंने देखा कि कैसे सेना के अंदर एक ऑफिसर की रैंक प्राप्त की जा सकती है। मैंने उसके सिलेबस को सारा एनालाइज किया, सब कुछ देखा कैसे इंटरव्यू वगैरह देते हैं, जो बच्चे देते थे उनसे मतलब सीखा कि वो कैसे क्या कर रहे हैं। तो फिर मैंने उसका एग्जाम क्वालिफाई किया। फिर मेरे को पता नहीं था मेरे को इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर आएगा नहीं आएगा, वो उन इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर आ गया उनका। फिर उसके बाद मेरा मेडिकल भी फिट हो गया एंड अब फाइनल मेरिट लिस्ट में भी नाम आ गया। आज मैं ये सब देख के बहुत खुश हूँ। साथ के साथ ये ये खुशी है कि मेरे गांव वाले हैं वो सभी मेरे साथ हैं, वो आज मेरे को इस पद के ऊपर देख के इतने खुश हो रहे हैं, इतनी खुशी का माहौल है मेरे सारे गांव के अंदर। मैं नहीं सोचा था कभी ऐसा कि मतलब मैं कुछ ऐसा कर पाऊंगी, बट मेरे को उम्मीद थी कि मैं बहुत अच्छा करूंगी अपनी लाइफ में, कुछ ऐसा करूंगी जिससे कि मेरे मेरे साथ साथ मेरे सारे गांव का भी नाम रोशन नाम रोशन हो, साथ ही साथ मेरे जिला है महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट, इसका भी नाम रोशन किया जाए।
बिल्कुल, देखिए प्रियंका की जो अचीवमेंट है कहीं ना कहीं बड़ी अचीवमेंट है और आप जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं साथ के साथ शेयर जरूर करते हैं ताकि आसपास के बच्चे हैं वो भी इस वीडियो को देख करके मोटिवेट हो। बेटा, जैसे अगर बात करें परिवार में किस तरह की सपोर्ट होती थी, परिवार में पापा क्या काम करते, मम्मी क्या काम करते?
मेरे पापा नॉर्मली फार्मर हैं, बट वे मेडिकल लाइन में भी हैं, थोड़े कांटेक्ट में हैं और मेरे फैमिली का मेरे पूरा सपोर्ट रहता है मेरे लिए। मतलब उन्होंने कभी भी मेरे को किसी भी चीज़ की करने के लिए मना नहीं किया, हमेशा जो मैं चाहती थी वही उन्होंने करके दिया है। मेरे दादा दादी, मम्मी पापा, सभी मेरे रिश्तेदार, सभी गांव वाले भी, सभी ने मेरे को पूरा सपोर्ट किया है यहाँ तक इस मुकाम तक पहुँचने के लिए।
तो मैं सभी का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आज मतलब उनकी बदौलत मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ, जिससे कि आज वो मेरे लिए इतना गर्व महसूस कर रहे हैं कि आज उनके गांव का नाम रोशन हुआ है।
बेटा जैसे स्टडी करने के बात करें, जैसे आप बता रहे हो कि कोरोना काल में जैसे कुछ वो तैयारियां नहीं हो पाती थी, लेकिन उसके बाद जो है कितने टाइम आप पढ़ाई करते थे? क्योंकि काफ़ी बच्चे होते हैं ना कि वो हौसला हार जाते हैं और वो उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाते, तो आपको कितने टाइम तक पढ़ाई करनी पड़ी, कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा?
मुश्किलें तो काफ़ी आई क्योंकि साथ के साथ मेरे कॉलेज भी था, तो मतलब कॉलेज में भी वहाँ पे 75% अटेंडेंस देना कंपलसरी रहता था। साथ के साथ मैं सोच रही थी कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की भी तैयारी करूँ, तो मतलब वहाँ पे भी सारी क्लासेस अटेंड करनी रहती थी। फिर भी मैं मेरे एग्जाम्स के लिए यहाँ कम नॉर्मली चार से पाँच घंटे डेली मैं देती थी इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो मतलब उसके साथ साथ सब कुछ किया था, साथ वे भी स्टडी चल रही थी। मैं चाहती थी कि मतलब कि मैं किसी भी फील्ड के अंदर नीचे ना रहूं, साथ के साथ मेरी वो भी चलती रहे और मैं इस फील्ड में भी आगे जाऊं। तो मतलब मेरा वहाँ पे भी ग्रेजुएशन के अंदर भी मेरी मतलब कि वहाँ पे फर्स्ट मैंने टॉप किया है वहाँ ग्रेजुएशन में भी। तो मतलब वहाँ पे मेरा फर्स्ट ईयर ही कंप्लीट हो पाया, अब सेकंड ईयर में हुई हूँ, तो अब सेकंड ईयर में मेरा इसका रिजल्ट आ गया है, तो फिर मतलब अब मेरे को वहाँ से माइग्रेशन लेनी पड़ी है।
मतलब इसमें आपने खुद ही फील्ड चूज किया था या किसी ने आपको गाइड किया था?
मेरे मामा जी हैं, वो आर्मी के अंदर ही हैं। उन्होंने कहा था कि मतलब कि लड़कियां भी हैं वो सेना में अफसर के रूप में जा सकती हैं, तो मतलब तुम्हारे पास तुम्हारा बायोलॉजी फील्ड है तो तुम उस रैंक तक तुम पहुंच सकती हो। तो मतलब उन्होंने मेरे को इस एग्जाम के बारे में बताया था कि तुम इस तरीके से एग्जाम दो, वहाँ पे तुम्हारा इंटरव्यू वगैरह पैन, पैनल इंटरव्यू होगा, फिर मेडिकली वगैरह होगा, फिर तुम्हारे मेरिट लिस्ट निकालेंगे, तो फिर तुम्हें वहाँ पे लेफ्टिनेंट की रैंक के ऊपर तुम्हें सेलेक्ट किया जाता है। तो मतलब उनसे मैं मोटिवेटेड थी, उन्होंने मेरे को सबसे पहले इस एग्जाम के बारे में बताया था। मेरे फैमिली में तो कोई आर्मी बैकग्राउंड से है नहीं, तो मेरे को उन्हीं का सपोर्ट मिला था इस फील्ड के अंदर।
मतलब जैसे अगर फाइनेंशियली और सपोर्ट की बात करें तो क्योंकि लगातार आपके पापा फार्मर हैं या फिर कुछ पहले आपके पापा पेट्रोल पंप पे भी कहीं ना कहीं नौकरी करते थे, तो अगर खर्चे की बात करें तो कितना खर्चा समथिंग बैठ गया होगा?
यस। खर्चा तो परिवार वालों ने खूब लगाया है मेरे ऊपर, मतलब कोचिंग भी करवाई है प्राइवेट, मतलब सीकर भेजा है तो वहाँ पे भी सारा खर्चा तो लगता है। अब कानपुर में रहती गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, लेकिन खर्चा तो वहाँ पे भी लग रहा। फिर भी उन्होंने मतलब उनका अभी ये कहना था बेटा नहीं हो तो तू अपना कॉन्फिडेंस लूज मत करना, मतलब ये जैसा चल रहा है तो अपनी वैसे ही करती रहे, कभी ना कभी तेरे को सफलता जरूर मिलेगी। मतलब उनका ये जो वर्ड होता है ये मतलब कि बच्चे को अंदर से सेटिस्फेक्शन देता है कि मतलब कुछ ना कुछ उसके अंदर उसके फैमिली वाले इतना उसको सपोर्ट कर रहे हैं, तो मेरी भी कुछ इच्छा है कि मैं भी मेरी फैमिली के लिए कुछ ऐसा करके दिखाऊं जो कि मैं उनके लिए आज गर्व का मतलब गर्वित हूँ। आज मतलब उनकी वजह से मैं आज यहाँ के मुकाम पर पहुंच पाई हूँ।
तो इस मतलब अचीवमेंट को हासिल करने के बाद कैसा लग रहा है? क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि भाई खुशी का तो ठिकाना रहता नहीं है, लेकिन कई बच्चों को हम कहते हैं कि भाई यार हिम्मत मत हारना, तो कहीं ना कहीं आपकी भी मंजिल कहीं ना कहीं आपकी तय होने वाली है।
अगर मैं ऑनेस्टली बताऊं तो मेरे को नहीं पता था कि क्योंकि ऑल ओवर इंडिया से ओनली 220 सीट्स के लिए इसका सिलेक्शन किया जाता है, तो मतलब मैं नहीं सोचती थी कि 220 बच्चों के अंदर मेरा नाम आएगा। तो मतलब मैं सडनली मेरे को जब इंटर वो इनका जो ज्वाइनिंग लेटर भेजा था उन्होंने, तो उन्होंने पहले कॉल किया था कि मतलब कि मैं मेरी क्लास के अंदर थी, तो मैंने क्लास के अंदर से वो फ़ोन छोड़ा और फिर मतलब मैंने उनका फ़ोन वहाँ पे रिसीव नहीं किया। फिर मैंने बाद में जाके उनका फ़ोन रिसीव किया तो उन्होंने कहा था कि आपका सिलेक्शन है वो मतलब कि R and R Delhi hospital में हुआ है, तो वहाँ पे आपको मतलब कि अपनी फर्दर चा, चार साल की जो ट्रेनिंग है वो कंप्लीट करनी होगी, उसके बाद मतलब आपको लेफ्टिनेंट के रैंक के ऊपर कमीशन किया जाएगा। तो मतलब उस टाइम के ऊपर मैं सोच रही थी मेरे साथ भी ऐसा हो सकता है, मैंने इतनी मेहनत की थी लेकिन आज वो रंग लाई है। मतलब मैंने लाइफ में इतने फेलियर्स देखे हैं, बट आज मेरे को ये लग रहा है कि मतलब उन फेलियर्स का सभी का मतलब कि रिजल्ट आज मेरे सामने आया है। मतलब भगवान भी उन्हीं का साथ देते हैं जो मतलब कि मेहनत तत्पर करते रहते हैं। मैंने भी कभी हार नहीं मानी, मैंने सोचा था कि मैं कुछ ना कुछ करूंगी जरूर। मैं शुरू से ही इंटेलिजेंट रही हूँ, स्कूल से भी मैंने टेंथ में भी मेरे स्कूल में टॉप किया था, ट्वेल्थ में भी टॉप किया था। मतलब शुरू से ही मेरी पढ़ने के अंदर रुचि थी, पर आज ऐसा माहौल लग रहा है कि मैंने पता नहीं क्या ही अचीव किया है। सभी के लिए बहुत ही प्राउड फीलिंग है आज के लिए।
थैंक यू. देखिए हमारे साथ जो प्रियंका बेटी <clears throat> आपको यहाँ पे बैठी हुई, कई बातों पे हमने चर्चा की क्योंकि कैसे इस फील्ड को पा सकते हैं और कितनी मेहनत करनी पड़ती है, वो सारी बातें हमने बताई। और अभी यहाँ रिवासा गांव में इनका जो है भव्य स्वागत किया जाएगा, तो सारी खबरें हमारे चैनल के माध्यम से आपको दिखाई जाएगी। इनके परिवार का भी इंटरव्यू हम करेंगे। तो आप जितने भी साथी इस खबर को देख रहे हैं साथ के साथ शेयर कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे की खबरें हमारे चैनल पे आपको आसानी से देखने को मिलती रहे। आप बने रहिए MGN HARYANA LIVE NEWS के साथ। नमस्कार।